नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल बिनरस एजूकेशन पॉइंट पर यदे भी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सरपत्लम आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक के हम सब्सक्राइब को जाके इस्टा मोजो की लिंगे के माध्यम से आप हमारे नूट से पर्चिस कर सकती है आज का जो हमारा वीडियो है मने प्राण पर एक मुख पर इच्छा को ध्यान में रखकर बनाया है और जिसमें हम महत्यपूर्ण फैक्ट आपको बताएंगे साथ इस आपके लिए बहुत ही महत्यपूर्ण है और MPPSC प्राण पर इच्छे 2020 के लिए बहुत ही उप्योगी है चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा पहला प्रिशन है नवाखानी पर्व किस जन्जाती से संबंदित है इसकी ऑप्शन है ए गॉंड बिभील सी बैगा दिभार जिसकर आईटा अंसर है दोस्तों ए गॉंड नवाखानी पर्व जो है वह गॉंड जन्जाती से संबंदित है कई बार अभ्यार्थियों का कहना होता है कि जो ऑप्शन होते हैं उनको देखकर अभ्यार्थि कन्फ्यूज हो जाते हैं तो ऐसे में हमें हर चीज का विवस्थ सत्याद रखना होता है कि जो नवाखानी पर्वे है वह गॉंड जन्जाती से संबंदित है बी एची एल भील को महारतन का दर्जा किस वर्स दिया गया है ए दो हजार दस बी दो हजार बारा सी दो हजार तेरा डी दो हजार पंद्रा तो इसका राइट अंसर दोस्तों बी हजार बारा में महारतन का दर्जा दिया गया है जीव भार का प्रामिट किस पारस्थिति की तंत्र में उल्टा हो जाता है इसके ऑप्शन से बन भी घास सी सुसकिस्थल एवं डी तालाब तो इसका राइट अंसर दोस्तों डी तालाब जीव भार का जो प्रामिट है वह त तालव पारश्थितिती की तंत्र में उल्टा हो जाता है, इसके पेक्षबंस उसके स्तलियूं घास में है, सीधा रहता है जीव भार का प्रामिट एवम ताला में उल्टा हो जाता है, तो आपको हिसाफश तयार रहना है, Green Development के लेखक है M. Nicholson, W.M. Adams, R.S. बेटकर और D.L. खाजिका तो इसका right answer दोस्तों भी W.M. Adams जो की Green Development के लेखक है इसकी बाद का जो महत्तुमूर प्रश्ण है सिंदु सब्वता के संदर्व में कौन सा कथन सत्त नहीं है आपको क्या ध्यान देना है सत्त नहीं है सिंदु सब्वता के संदर्व में कौन सा कथन सत्त नहीं है पहला है इसकी option से पहला है मात्र देवी की उपासना का प्रचलन दूसरा प्रमुख फसल ग्यहूं और चांबल तीसरा परदा प्रथावा बेश्य वरत्ती का प्रचलन तो इसकी option से a केबल एक और दो सही है की मात्र देवी की उपासना का प्रचलन और प्रमुख फसल ग्यहूं और चांबल b एक दो तीन c केबल दो और d केबल तीन तीस का राइट आंसर है दोस्तों c केबल दो जिसका आंसर है सिंदु सब बता के संदर में कौन सा कथन सत नहीं है तो इसका राइट आंसर है कि दो सत नहीं है कि प्रवकोभशल गया हूँ और चावल थे बलकि मा की जो दिये गए हैं वस सही है कि मात देवी की उपासना का प्रचलन था चोल काल में प्रचलित कलंजू थे चोल काल में जो प्रचलित कलंजू कहलाते थे वह क्या थे तो ए इस थानी ये निकाए वी भूमी दान देने की प्रथा सी बंदरगा है और डी सौने के सिक्के तो इसका राइट आंसर दोस्तों डी सौने के सिक्के चोलकाल में प्रचलत कलंजू जो थे वह सौने के सिक्के थे दस बोद किस प्रमुक्षंत की रचनाओं और उपदेशों का संकलन है इसमें जो हम प्रश्ण देख रहे हैं ये यूनेक हैं आप सोचते नहीं पर ऐसे प्रश्णाने की संभान शत्पतिशत होती है दस बोद किस प्रमुक्षंत की रचना और उपदेशों का संकलन है तुकाराम, भी रामदास, सी एक बात और डी बिग्यानिश्वर तो इसका राइट आंसर दोस्तों भी रामदास जो है बढ़ दस बोद जो है दस बोद जो पुस्तक है प्रमुक्षंत की रचना है तो भी रामदास जी की रचना यह उपदेशों का संकलन है तो इसका राइट आंसर दोस्तों आठमी प्रिशन है का जो राइट आंसर है C लाइट नार्थ बुक्षंत की बात का जमात प्रिशन है गिफ्सन मरुस्थल किस देश में है इसके उप्सन है H ली, B, बोस्वाना, C, तुलकेमेनिस्तान, D, आश्टेलिया तो इसका राइट आंसर है दोस्तों D, आश्टेलिया गिफ्सन मरुस्थल जो है आश्टेलिया देश में है पस्चम बिच्छोब में होने वाली बर्सा की मात्ता क्रमसा कम होती जाती है ऐसे प्रश्णी पूछे जाते हैं जो कि घुमावदार होती है तो पस्चम बिच्छोब से होने वाली बर्सा की मात्ता क्रमसा कम होती जाती है प्रतिष्ठित नासा कारेकरम पूरी करने वाली पहली भालती कौन है जाहं वी डांगेती वी अंकिता रेना सी रिया भाटिया और डी अमंदीप कौर तो इसका राइट अंसर दोस्तों ए जान भी डांगेती प्रतिष्ठित नासा कारेकरम पूरी करने वाली पहली भालती है जान भी डांगेती ुगरोर एप किस के द्वारा जारी किया गया है इसका राईत ढंसर दोस्तों भी निर्वाचन आयुक की द्वारा गरोर एप जारी किया गया है हरी पाल सिंग आलू वालियक जिनका हाल ही में देहान थुगा था वै कौन थे ए लेखक भी परवयावरण विद सी क्रेकेटर और डी परवतारो ही तो इसका राइटा अंसर दोस्तों डी परवतारो ही हरी पाल सिंग आलू वालियक जिनका हाल ही में देहान थुगा था वै पर बतारू ही थे यहाँ परहाँ आपको बतारने कि करेंट अफेर से बगहर यदि आपको विश्टत तयार करना है तो आप हमाई नूर साधी के माध्यम पर्चेस करके तयार कर सकते हैं प्राइब में परिच्छा के पहले अप मुख परिच्छा की विश्टत तरूप से तयारी क प्रणीप प्रिक्षा की तैयारी भी लग्वार सत्प्रतिशत हो जाती है तो आपके पास समय आ गए है कि अपनी प्रणीप्रिक्षा की त्यारी की सत्प्रश्ण मुक्त परीच्छा में भी जूटे और जिनको MPPC 2020 देना है, भै भी हमारे समासास लोग प्रिशासन मद्रपिदेश की प्रमुक रियासतें, हिंदी, एथिक्स, सुसलादी सभी सब्जेक्ट की नूर्स पर्चिस कर सकते हैं, त्योंकि हैं डिटरन हैं, टॉपर्स की द्वारा बनाए गए हैं, अमर जवान जोती को इस्थान अंतरित कर किसकी प्रतिमाई स्थापित की जानी हैं, जागरुक बोटर अभियान का प्राड़म किस ने किया, ए फेस्बुक, भी ट्विटर, सी इंस्टाग्राम और डी रिलाइस जीओ, तो इसका राइन दाजर दोस्तों भी ट्विटर, जागरुक बोटर अभियान का प्राड़म भुजू है, वह ट्विटर की माध्यम से किया गया है, अमर जवान जोती को इस्थान अंतरित कर किसक भाखानी पर्व जो है, वह गोन जन जाती से संबंदित है, और चोलकाल की प्रचलित कलंजू थे, सोने के सिक्के दसभोध जो है, वह प्रमक्हसंत रामदाश जी की रचनाओं और उपदेशों का संकला ने इस प्रकार से आज इस वीडियो हमने महतूर प्रशनों को देख अगरी आप हमारे से त्यों जोड़े रहेंगे और अभी तक आप हमसे नहीं जुड़ें तो फेसो क्यूटिव इंस्ट्रागान टेलीग हमारे के माद्ध्यम से विजोड़ सकते हैं, अपनी तयारी को सचार्व रूप से कर सकते हैं, आप सब्सक्री को बहुत बहुत धन्य हमारे इस वीडियो को देखने के लिए हमासा करते हैं, अगरे अब हमसे जुड़े रहेंगे और प्रारम परिक्ष्व इंटर्व्यू के तयारी हमारे माद्ध्यम से करेंगे, अन्य परिक्षाओं के लिए भी उप्योगी है, अन्यवाद